IIIT Una Vs IIIT Bhopal. अगर हम बात करते हैं ईयर ऑफ एस्टेब्लिशमेंट का, भोपाल खुली है 2017 में और ऊना खुली है 2014 में। अगर हम बात करेंगे कैंपस का, टाइप ऑफ कैंपस का, ऊना का परमानेंट कैंपस पर चल रही है, भोपाल का परमानेंट कैंपस नहीं है अभी, वो एन आई टी भोपाल कैंपस में चल रही है। कैंपस एरिया की बात करते हैं, ऊना का जो टोटल कैंपस एरिया है 80 एकड़ है। भोपाल का कैंपस अभी है नहीं, बट जो होने वाली है लगभग 50 एकड़ की होने वाली है। अगर हम Placement की बात करेंगे, भोपाल का जो मतलब भोपाल जो कोर्सेज करवाती है हम उससे पहले बात कर लेते हैं। बीटेक करवाती है भोपाल खाली 3 ब्रांचेस में, इलेक्ट्रॉनिक्स, आईटी और सीएससी में। अगर हम बात करेंगे ऊना का तो वो बीटेक भी करवाती है, एमटेक भी करवाती है और पीएचडी भी करवाती है। अगर हम बात करेंगे आपका Placement का, अब Highest Package क्या है भोपाल का इस साल दो हज़ार तेईस बाईस तेईस की हम बात करेंगे, वो क्या है 60 लाख क्या है पर एनम। Average Package अभी तक चल रहा है 22 लाख, आगे क्या होगा बताना मुश्किल है, एवरेज अभी कितना होने वाला है, बट अभी तो जो परसेंटेज ऑफ Placement गया है लगभग 75-80% जा चुका है Placement. और लास्ट ईयर जो एवरेज बच्चों का मतलब Placement हुआ था परसेंटेज बच्चों का वो 87 था, तो इस बार होपफुली थोड़ा बढ़ेगा। ये मैं IIIT Bhopal की बात कर रहा हूँ। IIIT Una का 22-23 का डेटा अभी उन्होंने अपडेट नहीं करा है। 21-22 का डेटा जो है Highest Package कितना गया है, वो ऑफ कैंपस गया 47 लैक्स, ऑन कैंपस 25.5 लैक्स। Average Package कितना गया है आपका IIIT Una का, वो है आपका 12 लाख के आसपास। <clears throat> अगर हम बात करें फ़ीस का, तो जो IIIT Bhopal का फ़ीस है बीटेक का वो 6,80,000 के आसपास है। अगर हम ऊना की बात करेंगे, बीटेक का जो ऊना का फ़ीस है वो है 9,70,000 के आसपास, और एमटेक का ऊना का फ़ीस कितना है वो लगभग आपका लगा दो लाख तीस बत्तीस हज़ार के आसपास है। अगर हम बात करें लोकेशन का, भोपाल मध्य प्रदेश में है, जो, जो, जो लगभग इक्वल डिस्टेंस पर है दिल्ली और मुंबई के, लगभग 700-800 किलोमीटर होगा। ऊना जो है वो हिमाचल प्रदेश में है, नियर टू बोल सकते हो पंजाब, ये भी थोड़ा रिमोट एरिया है। भोपाल भी थोड़ा सा मेट्रो सिटीज़ में, लेकिन भोपाल थोड़ा बड़ा शहर है एज़ कंपेयर टू ऊना। मैं भोपाल भी में रहा हूँ और ऊना में रहा हूँ, इसीलिए I know both the cities very well, that is I am sharing with you. तो ऊना में कोई एयरपोर्ट नहीं है, भोपाल में आपका उस साइड आपको आसपास इंदौर अच्छा शहर आपको मिल जाएगा और रेलवे स्टेशन काफ़ी अच्छा मिल जाएगा। ऊना रेलवे स्टेशन है लेकिन इतना बहुत अच्छा कनेक्टिविटी नहीं है एज़ कंपेयर टू भोपाल। ये था कंपेरिजन दोनों कॉलेजेस का और दोनों आसपास जो प्लेस है उनका भी। Thank you much watching this video. Like, comment, share, subscribe. God bless you all. Bye bye.